हेलो माई डियर इस्ट प्रेंड स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से डी एसर फोर यू में मैं दीपरने सिंग राजबूत आपकी कक्छा 11 वी के रसायन विज्ञान का रिवीजन अलर्ट लेके हाजर हूं बच्चों इस रिवीजन अलर्ट में आप लोगों को मैंने यहा आप लोग देख लें और मिला लें क्या यह प्रशन आपने तयार कर लिए और अगर नहीं तयार किये तो इनको आप पढ़ लीजिए देखें सबसे पहला प्रशन है मानक हाइड्रोजन एलेक्ट्रोड क्या है इसको पूरा आपको इस तरीके से लिख देना है और इसका डा तयार कर लिजिए पिर यह विद्धुत्रनातमक्ता मतलब इलेक्ट्रॉण ग्रहन एंथेलप्य और विद्धुत्रनातमक्ता में अंतर ये प्रशन पूछा जा सकता है इसको बच्छों बहुत अच्छे से आप लोग तयार कर लिए यह यह अस्टक नियम क्या है इसकी सीमा तो मेरे पुराने वीडियो देखें अभी जो दिये हैं मैंने उनको आप तयार के लिए यह सब को आपको बहुत अच्छे से तयार कर लेना है इसके बाद हम देखते हैं अगले प्रश्ट के एक ही वर्ग में पस्ते तत्वां के बहुत एक और रासाने गुरधर्म समान क्यों होते हैं यह very important question इसको जरूर तयार कर लिजेगा इसके बाद देखने आप किसी वर्ग आवालत वाला यह जो पूरा प्रश्ट है इसके उत्तर को भी आपको बहुत अच्छे से तयार कर लेना है अगला प्रश्ट है संक्रण क्या है इसके आक्रती बतानी है आपको SP क्या होते है यह पूरे लिखी है इसकी परिभासा इसे संत्रत करने की विधी बताना तो हमने यहां पर अनुमान विधी ही पढ़ा रहा है सुरूर से तो इसको आप तयार कर लिजेगा मेंडलीव कि आवर साड़नी को प्योग बच्चों एक चीज बता दे रहूं मैं यहां इसकी देखे पूरा लिखा है इसमें कैसा क्या सिस्टम होता है फिर इसके बाद देखे मेंडलीव कि आवर साड़नी में अंतर यह भी पूछा जा सकता यह अपने आप में इंपॉर्टन कोश्चन है धातु अधातुओं में अंतर भी जा यह जो कोश्चन है यह लाश्ट आपके पूछा गया है इसलिए आप इसको देख लिएगा वैसे भी टेंथ क्लास में तो आपने पढ़ाई होगा यह अपने आप में कॉश्चन SPDF ब्लॉक के सामान एलेक्ट्रोन विन्यास तो दी कि मैंने पैन से लिख दिये हैं यह आप तैयार कर लीजिए इसको कक्छ और कक्छक में तर यह तो common सा प्रश्चन है यह एंसे प्रश्चन अगर हमने नहीं पढ़े तो फिर हमने chemistry में कुछ पढ़ा ही नहीं है क्योंकि इनके बिना तो chemistry है तो यह समिस्थान एक संभार एक बनी बात है परमाड़ वड़ू का अध्यान करता है और समस्थान एक संभार एक नहीं पढ़े तो क्या पढ़ा ठीक है बच्चों तो छोटी छोटी डेफिनिशन है क्वांटम संख्या किसे कहते हैं आफ बाव कर नियम इसकी उपयोगता मतलब पावली के परजन नियम के उपयोगता देखिए ये अगले पेच के हैं ये उपयोग इनको कर दीजेगा फिर उसी के साथ लिखा है हुंड के अधिक्तम बहुलता का नियम समीर करन मतलब इसको दाहरन के साब को आपको बताना है तो देखिए उपर सब्सक्राइब करना होते हैं च्रिशाद के परवाहन के के आवर्ती फलन होते हैं में लीव क्या वार्णी को प्योगता यह भी तैयार कर लीजिए अपने आप में अच्छा प्रशन है अनुनात किसे कहते हैं अनुनात के नियम यह प्रशन तो बतलब दीर गुत्री में हैं मतलब यह पांच नम्मर का आएगा अगर यह प्रशन पू इसकी मुख्वधार ना तो देखें यह लिखी हुए है च्छे तक यहां तो यह पूरा आपको यह दो स्लाइड में है इसका पूरा उत्ता दीर गुत्री के अंतर का ताहएगा बच्चों यह तो बहुत अच्छे से तैयार कर लेना है हलके में लेना है ठीक है अगले बार देख लोगों हम अगला कौस्चन यहां पर है यह सैसयोजी चुआ के बिश्क्रों जिसर्ट को इसका नियुल 네 विदोस्टां संह Lawrence में एंतर अच्छे यहां यहां परिभासा पूछी दा सकती है विदोस्टां यहां किने कहते हैं और सैसयोजी जियो और किने है यह लाश्ट यह पूछी गई है यह परिभासा इसलिए इनको आप बहुत अच्छे से तैयार कर लें ठीके न यहां अंतर तैयार कर लिजिए का आएने क्यों कर साइस नहीं है अब देखो यह प्रशन है एच एफ और एच आई अनू से अधिक ध्रवी होते हैं क्यों पंद देखो यहां पर में रिवीजन कर रहा हुं रिवीजन कर रहे हैं यहां रिवीजन में हुआ ही है कि बिल्कुल सॉलिड सेलेक्टेड क्वेस्टन मिले हैं आपको इनको आपको देख लेना एक बात और कहना चाहूंगा बच्चांग यह पूरे प्रशन आप तयार कर एक बात और कहना चाहता हूं देखिए मेरे हिसाब से जो इंपोर्टेंट है मैंने यहां देदी है मगर आप अपनी भी तैयारी रखें बच्चों मैं बहुत महनत से धूंधार के आपके लिए इंपोर्टन कोश्चन लाता हूं मैं दूसरों की तरह फरजी पीपर नी प्रिं कम से कम एक थैंक्यू तो कर दिया कीजिए आपके लिए इतनी महनत करता हूं और एक चीज और कहना चाहता हूं कि आपके जो नौवी दस्री वाले हैं प्लीज उनसे भी हमारे जैनल के बारे में बतला दै इस समय थोड़ा सा नौवी दस्री वाले बच्चे मुझे मेरे पा करने हुए हैं इसमें लगबख बहुत सारे प्रश्णों के तो अब देखें यह जैसे करनों के प्रमकुन क्या होते हैं नोट क्रमकुन क्या होते हैं नीचे प्रोटान नूवी दस्री वालों को आप बता देए और एक्जाम के बाद वैसे भी 11 घ्लास आप लोगों के सब के सब पूछे गए हैं क्यों होता है इसको आपको तैयार कर लेना है संक्रण की डेफिनिशन बतारा है यहां पर आंगे और लिखा हुआ है कि यह सब्सक्राइब निकल गया आवर सारी को प्योगतर निम्लिकर्ट वसमें बताएं नवीन तत्मा की खोजी मतलब आवर सारी के उप्योग क्या है तो इन पॉइंट के अंतरकत इसको आपको डिफाइन करना है कि आवर सारी हमारे लिए क्यों प्योगी है अगला कॉस्टन देख सारे के सारे इंपॉर्टन कॉस्टन है इनको बहुत अच्छे से आपको पढ़ लेना है और समझ लेना है कि यहां देखें यहां पर देखें यह वेरी इंपॉर्टन आठावा-9 इनको जरू तयार कर लीजिएगा कि आवल तमाय से दाय जाने पर क्या परिवरतन होता अब यह पूर रहे हैं यहां पर एक प्रश्ण है आधने का आवर्थ सार्णी में क्या अंतर है इसको आपको डिफाइन करना है ठीक है तो यह तैयार कर लिजेगा एक और महात्पूर्ण प्रश्ण आ गया विकर्ण संबंद किसे कहते हैं उदाहरन देकर समझाईए तो देख देखें मोश्ट इंपॉर्टन से सहीं होजा एक और प्रश्ण है बच्चों वांडर वाल्स त्रच्जा इसको भी आपको तैयार कर लेना है देखें यहां कहीं में जाय अगर तो ठीक है मेरे हाँ साइड मिस हो गया मैंडली का आवलत नियम क्या है पिर आदुने का आवलत प्रश्ण है यह मतलब जैसे समिस्थान एक संभार एक डी एफ लॉक के तत्तों में अंतर पी ब्लॉक के तत्तों के गोड़ चार धात में चारी म्रदा धात में कुछ प्रश्ण बीटा जिनको जिसों प्रकास की देती प्रक्रति हो गई है ना हाई जैन वर्ग का निश्च प्रक्राइब कर लेना है फोटान किसे कहते हैं यह बूर रहा है समर फील्ड की परमारो मोडल के प्रोप्रसिस्ता है बत लाइए तो आप इसको देख लीजेगा अब इसके बाद देखें यह जो चल रहा है हमारा यह प्रश्ण इसमें सारे के सारे प्रश्ण आपके लिए इंपौर्टन है इंस सबको तो आपको पढ़र लेना मगरस अपनी तयारी भी कर लेनी हैं यहां देखें कैठोट करने एक yar out क्या होती है प्रिसकी नीचे प्रश्ण और अगर नहीं किये हैं तो अब तैयार कर लिजे ठीक है ना और अकेली definition भी आ सकती है समस्थानिक से आप क्या समस्ते है या सकती है संभारिक से आप क्या समस्ते है ये भाईया ये आयूपी एसी नाम लेखने के लिए आ सकते हैं दस तो हैं मातर तो ये 10 के 10 आप तयार कर लो बच्चों नॉर्मली इनी दस प्रशनों में से पूछा जाता है आयूपी एसी नाम के बारे में तो आप इनको देख लें तयार कर लें जैसे कि फार में कम लाटवे नंबर पर है ऐसी टोन है छाटवे नंबर पर एथल अलकॉल है इनको आपको बहुत अच्छे से तयार कर लो और सीख लो पिर इसके बाद संभारिक क्या है देखिए दिया है इंपॉर्टन है प्लांक का कौंटम सिध्धान दिसको देख लीजेगा प्रकास विद्धत प्रभाव क्या होता है बच्चों कि किसी धातु की सताय पर जब कम तरंग धर का दर्शित प्रकास डाला जाता है तो धातु की सताय से इलेक्ट्रों और सरजित होने लग कोश और कोश इसकी डेफिनिशन भी आपको देख लें नहीं सारे प्रस्णा तो इंपॉर्टेंट है इनको आपको बहुत अच्छर देखना है यह गोलु सेट का नियम हमारे गयलु सेख भाई इनका अप नियम तयार कर लीजेगा आओ गरादो आओ गरादो का नियम कर ली हैं यहां पर दीखिए मूल की ऐसाई काई कैसे चिन्नित करते हैं मूल को कैसे परिवासित किया जाता है कैसे परिवासित किया जाता है मूल को मोल से परिवासित करते हैं रासाइनिक समुझे करें से क्या लाब है या क्या लाब है क्रियाकार को उतपादों की जानकारी मिल संग्छा गयात हो जाती सम्त तुले द्रभिमान गयात हो जाते हैं इस stato को बहुत अच्छे से आप लोगों को देख लेना हैं सारे के सारे अपने आप में मुश्ट इंपॉर्टन कोश्चन है इसके बाद बारी आती है एस वन और एस्ट में अभी क्रियाओं में अंतर दो भाई यह यह कर लीजिएगा हमने उस दिन भी आपको बताए थे इंपॉर्टन दिये थे यह आप आपको मेरा काम है यह कि आप इनको तयार कर लेए अगर कर चुके तो अच्छी बात नहीं किये तो आप लिए अब दीखिए यहाँ पर कॉस्टिन बेंग से भी कुछ प्रशन है सी मानता भी कारक किसे कहते हैं हवा को समांगी मिश्टन क्यों नहीं मानते हवा को समांगी मि हूल मिट्टी साब मिली रहती इसलिए वो समांगी मिश्टन नहीं कहलाता योगे के मुलान पाती सूत्र को परिभासित कीजिए यहां देखें नुवा प्रशन देख रहा है मूल संकल्पना क्या है चोथा देखें विलियन की मुललता परता आपका क्या प्रवाव पड़ता ह मूललता है इस चोटी मोटी परिभासा है मिल जाए उनको भी आप लोगों को देख लेना है ठीक है यहां पर दिखिया वोगरा तो संक्य स्टॉक विलियन मेरी इंपॉर्टन विश्टन स्टॉक विलियन क्या होता है इसको भी तयार कर लीजिए गा ठीक है फिर यहां पर 50 प्रभावी नावी की आवेश में अंतर तो दीख लेना है कैसे तैयार करना है ठीक है अच्छा कोश्चन हैं यह कई जग है पुछा गया है हर गाइड में अवेश में अंतर तोती यह इसके बाति है अपन धाल फ़सके क्या होता है तो औरता के लिए रिफ और हो जाता है pulling को He Bei रेडी हो जाए इसके बाद देखें प्रेरिनिक प्रभाव और इलेक्ट्रोमेरिक प्रभाव ये भी अपने आप में मज़ेदार सांदार लाजवाब प्रशन है बचों चैनल को नए हैं तो आप प्लीज वीडियो को शेर कर दें और अपने दोस्तों को भी बता दें कि हमारे वीडियो हमारे जो चैनल है हमारे चैनल में आप लोगों को फरजी पेपर नहीं दिये जाते हैं प्रवाइड कर आए जाते हैं और यह कॉस्टन बेटा आपकी क्वाटरली हाफ एरली और फाइनल एक्जाम सब के लिए वेरी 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 इंपॉर्टन है तो हमारे चैनल एंसा नहीं है कि खाए पी और चलते बने यहां पर तो आपको हमेशा काम की चीज़ें मिलेंगी इसलिए जुड़ जाएए अब आपकी ग्लास वैसे स्टार्ट हो चुके है पढ़ाई स्टार्ट हो चुके है एक्जाम हो गया है हो रहा है चल रहा है तो यहां पर बने रही है आपको हमेंसा कुछ ना कुछ काम की जीज़ें मिलती रहेंगी और नौवी दस्वी वाले बच्चे भी जुड़ जाएं उनसे आप कहा दें प्लीज देखें यह बो रहे हैं नाइट्रोजन की आइनन एंथल्पी यह पूरा प्रशन निकल गया यहां तो इसका अभी उत्तरा अपनों पिछली स्लाइड में देख चुके हैं आप लोग अभी आँगे मिला था यह अननाद वाला कॉस्चन हमें वहां पर पूरा इसको डेस्टाइब किया था अब यहां देखें यहां पर यह तीन प्रशन है क्रिश्टलन आसवन और क्रोमेंट मैंने अपने हिसाब से दिये हैं फिजिक्स के पेपर में भी आपने देखें बहुत बच्चों के कमेंट आए कि आपका पेपर अच्छा गया बहुत प्रशन फसे तो बच्चों मैं अपने हिसाब से इंपॉर्टन कोश्चन निकालता हूं कोशिश करता हूं आपका जानकारी के होना दे अपनी तैयारी अगर आप नहीं पढ़ोगे तो हमारे चैनल का क्या मुखाम है हम आपको कितना भी अच्छा मटेरियल देखे जब आप पढ़नेंगे ही नहीं तो आपको नुकसान हो जाएगा ना तो आप लोग प्लीज अपनी तैयारी भी रखें तो ब स्थान के यह जो है उत्ता कोई खास इंपोर्टन नहीं है क्योंकि यह पहले पूछा जाता ता विगत कुछ वर्शों से पूछा नहीं जिया है तो तीन वर्शों से मगर अभी लास्ट टाइम एक जगे कहीं पर मुझ मैंने पढ़ा था इसलिए मैंने इसको भी एट कर दि है डी और एफ ब्लॉक में तत्तों में अंतर और हाईजन वर्क का निश्चित तरसे दन दिन को आप देख लीजेगा बच्चों आप सभी लोगों को आपके एक्जाम के लिए बेस्ट आफ लग बने रहिएगा हमारे साथ मिलते हैं बहुत चल्द अपने किसी और मज़ेदार अगले वीडियो में तब तक के लिए अब मुझे इजाज़त दीजिए बढ़ते रहिए बढ़ते रहिए